वेल्कम टू ए प्लस ग्रेड एजुकेशन सेंटर आज हम क्लास एट की एक्सरसाइज 8.2 के क्वेश्चन नमबर 2 को सॉल्फ करेंगे आपका क्वेश्चन नमबर 2 है रवी वार को 845 व्यक्ति चिडिया घर गए सोम वार को 179 व्यक्ति गए मतलब सोम वार को व्यक्तियों की स क्यात करना है कि सोम वार को कितने प्रतिसत लोग कम आई है ना हमने देखा था कि सोम वार को व्यक्तियों की संख्या में कमी आई थी तो वो कितने प्रतिसत थी वो हमें क्यात करना है तो चलिए सॉल्फ कर लेते हैं हम लिखेंगे रवी वार को व्यक्ति गए कितने गए 845 फिर सोमवार को व्यक्ति गए वो कितने गए 179 अब व्यक्तियों की संख्या में कमी निकालेंगे कैसे निकालेंगे 845 में से 179 को माइनस कर देंगे तो देखिए 845 और 179 पांच में से 9 नहीं जाएगा तो इससे कैरी लेंगे तो ये 15 हो जाएगा 15 में से 9 जाएगी 6 यहाँ पर बचेगा 3 तो 3 में से 6 नहीं जाएगा कैरी लेंगे इससे तो 13 13 में से 6 जाएगी 7 यहाँ पर 7 बचेगा तो 7 में से 1 जाएगी 6 तो आपका आग्या 686 ठीक है अब हम निकालेंगे प्रतिसत में कितनी कमी हुई ठीक है प्रतिसत में कमी कैसे निकालेंगे देखिए कितने ब्यक्ति कम थे 686 हम किस से तुलना कर रहे है रवीवार से तो रवीवार वाला नंबर आ जाएगा नीचे और प्रतिसत निकाल रहे है इसलिए करेंगे 100 का गुणा अब हम इसको काटेंगे तो यह देखिए यह 5 से कट जाएगा 5 एकम 5 तीन बचेगा तो पांच चक्का 30 चार बचेगा तो पांच नाम 45 यह कटेगा 5 दूनी 10 और यह वाला 0 यह लिख दिया अब यहाँ पर इसको हम 13 से काटेंगे तेरा एकम 13 तीन बचेगा तो 49 हो जाएगा 13 ती 49 इसको काटेंगे 13 पना 65 सरसथ है 65 चले गए दो बचेगा 26 हो जाएगा तो तेरा दूनी 26 आपका आगया 52 गुणा यह उपर 20 हो गया बटे में 13 अब यह 13 से और कट जाएगा तेरा एकम 13 और तेरा चोको 52 तो यह आगया आपका 4 गुणे 20 और यह हो जाएगा 0 2 दो चोको 8 80 प्रतिसत प्रतिसत में कमी कितनी आई 80 प्रतिसत तो हम यहां लिख सकते हैं अताह सोम बार को 80 प्रतिसत लोग कम आई I hope कि आपको आज का question बहुत अच्छी से समझ में आ गया होगा अगर आपको इस question में कोई भी doubt है तो आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं next video में हम इसके आगे के questions को solve करेंगे तो मिलते हैं next video में thanks for watching this video